अभिनंदन, आभार, आदाब, नमस्कार। मैं अनुज कुमार, आपका B.Ed entrance exam का मेंटर। आज जो हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं that is about the current educational scenario, which is our part second of this series. So let's begin our video. सबसे पहले हम बात करेंगे देखिए इस कथन की, पढ़ते समय सारी दुनिया को एक तरफ रख दो और पुस्तकें लेखक की विचारधारा में डूब जाओ। ये कथन हमारे एक महान शिक्षाविद, बहुमुखी प्रतिभा रखने वाले व्यक्ति, जिसने अपना शिक्षा में एक अहम योगदान दिया और बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के भी वो संस्थापक रहे, जिनका नाम था मदन मोहन मालवीय जी। तो आज हम पहले बात करेंगे अपनी इस वीडियो में बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के बारे में, उससे रिलेटेड कुछ बातें करेंगे और फिर कौन कौन से नए कोर्सेज इंट्रोड्यूस हुए हमारी यूनिवर्सिटी में, और तीसरा कि मदन मोहन मालवीय जी के बारे में कुछ पॉइंट्स डिस्कस करेंगे। देखिए, सबसे पहले हम बात करें कि बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी का फाउंडेशन यानी कि स्थापना किस दिन हुआ। देखिए, इसका स्थापना हुआ था 4 फरवरी 1916, जिस दिन बसंत पंचमी था, और जबकि 10 फरवरी 2019 में फाउंडेशन डे मनाया गया था, फाउंडर्स डे मनाया गया था इस दिन। फिर देखिए इसके फाउंडर कौन है, आप उससे परिचित हैं, मदन मोहन मालवीय जी। फिर देखिए मोटो, अगर बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी का मोटो अगर आपसे पूछ ले तो आप सभी जानते हैं, विद्या अमृतम शनुते। ओके, देखिए बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के फर्स्ट वीसी जो थे वो थे सर सुंदरलाल, और जो अभी के प्रेजेंट वीसी हैं वो है प्रोफेसर राकेश भटनागर। फिर देखिए हमारे बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के 3 भारत रत्न अवार्डीज हैं। अब वो कौन कौन से हैं? एक तो सबसे पहले हमारे मदन मोहन मालवीय जी हैं, मदन मोहन मालवीय जी। दूसरे हैं भूपेन हजारिका, हजारिका। तीसरे हैं डॉक्टर सर्वपल्ली राधा कृष्णन, जो कि हमारे देश के सेकंड प्रेसिडेंट और फर्स्ट वाइस प्रेसिडेंट रहे। फिर देखिए अगर इंडिया में BHU का रैंकिंग की बात करें तो ये NIRF National Institute of Ranking Framework 2018 के according BHU is third ranking university in India. Okay, फिर बात कर लेते हैं इंस्टीट्यूट ऑफ एमिनेंस की। देखिए इंस्टीट्यूट ऑफ एमिनेंस ये फाइनेंस मिनिस्ट्री की एक ऐसी स्कीम थी जिसके तहत उन्होंने हायर एजुकेशनल इंस्टीट्यूट को इम्प्रूव करने के लिए कहा गया, उसके अंदर बजट उनको दिया गया जिससे कि वो लोग अपनी इंस्टीट्यूट को एक रिसर्च इंस्टीट्यूट और एक रिसर्च इंस्टीट्यूट पर फोकस करें और टीचिंग पर फोकस करें, जिसमें कि वर्ल्ड क्लास फैसिलिटीज हों और मैक्सिमम फोकस इसमें था कि टीचिंग और रिसर्च में रहे। और यहाँ पर यह भी था कि इंस्टीट्यूट ऑफ एमिनेंस का दर्जा जिस भी यूनिवर्सिटी को दिया जाएगा वो यूनिवर्सिटी क्या होगी कि it will provide a quality education at affordable prices to the ordinary Indians. और मैक्सिमम फोकस देखिए इसमें रिसर्च इंस्टीट्यूट बनाने में और टीचिंग पर इसमें मैक्सिमम फोकस था। ये देखिए 6 सितंबर 2019 को दिया गया 5 यूनिवर्सिटीज को, 5 इंस्टीट्यूट्स को जो कि पब्लिक थे, 5 पब्लिक इंस्टीट्यूट्स को और यूनिवर्सिटीज को। देखिए एक तो अपनी इसमें BHU थी, एक इसमें DU थी, एक इसमें IIT Madras, एक इसमें IIT Kharagpur और एक थी इसमें यूनिवर्सिटी ऑफ हैदराबाद। ओके, तो ये 5 यूनिवर्सिटीज थी जिनको इंस्टीट्यूट ऑफ एमिनेंस का दर्जा दिया गया, जो कि पब्लिक यूनिवर्सिटीज है। पब्लिक मीन्स जो कि आप कह सकते हैं कि सेंट्रल पब्लिक यूनिवर्सिटीज। ओके, देखिए फिर हम बात करते हैं न्यू कोर्सेज की जो इंट्रोड्यूस होने जा रहे हैं फ्रॉम सेशन 2020 इन BHU। देखिए एक सबसे पहला इसमें है भूत विद्या। भूत विद्या एक ऐसा डिप्लोमा कोर्स BHU के अंदर शुरू होने जा रहा है जो कि एक गृह चिकित्सा का ही एक ब्रांच है जिसमें मानसिक तौर पर होने वाली अज्ञात कारणों की वजह से जितनी बीमारियां हैं उनको विज्ञान के माध्यम से सुलझाने की इसमें स्टडी की जाएगी। इसे पढ़ाया जाएगा कि कैसे आप विज्ञान का इस्तेमाल करके आप जितने भी ऐसे प्रॉब्लम्स, ऐसे डिसऑर्डर्स, मेंटल डिसऑर्डर्स होते हैं जिनका कारण नहीं पता लग पाता है, या फिर हम ये भी कह सकते हैं कि साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम जो होती हैं किसी पर्सन को due to some unknown reasons, उसके बारे में हम इसमें पढ़ेंगे। इसमें किसी भूत पिशाच और इन सब की पढ़ाई नहीं होने की है। ओके, तो ये था हमारा भूत विद्या के बारे में। फिर देखिए वैदिक विज्ञान, वेद और विज्ञान दोनों को जोड़कर, वेद और विज्ञान दोनों को जोड़कर एक ऐसा कोर्स बनाया गया जो कि BHU के अंदर सेशन 2020 से शुरू होने जा रहा है। ओके, देखिए भूत विद्या के बारे में बात की जाए तो ये इंडिया का BHU पहला ऐसे यूनिवर्सिटी होगा जो कि इस कोर्स को एज अ डिप्लोमा कोर्स अपनी यूनिवर्सिटी में शुरू करने जा रहा है। फिर देखिए कुलगीत की बात कर लेते हैं। कुलगीत, BHU का कुलगीत जो है मधुर मनोहर, ओके, तो वो लिखा था शांति स्वरूप भटनागर जी के द्वारा, जिसको हम किसी भी प्रोग्राम को करने से पहले BHU में हम जरूर उसको गाते हैं। फिर देखिए 101वां कॉन्वोकेशन सेरेमनी यानी कि दीक्षांत समारोह, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी का 101वां दीक्षांत समारोह 23 दिसंबर 2019 को हुआ। ओके, जिसके चीफ गेस्ट थे पद्मा विभूषण विजय केलकर। ओके, तो 101वें कॉन्वोकेशन सेरेमनी में दो लोगों को डॉक्टरेट ऑफ लिटरेचर की उपाधि मिली, जिसमें कि एक थे प्रोफेसर सुनील कुमार सिंह जो कि फैकल्टी ऑफ एजुकेशन के प्रोफेसर हैं, और दूसरे थे विमल लहरी, डॉक्टर विमल लहरी जो कि फैकल्टी ऑफ सोशल साइंस के प्रोफेसर हैं।
ओके, फिर देखिए ये तो बात थी अपनी BHU के बारे में और कौन कौन से नए कोर्सेज इंट्रोड्यूस किए हैं उसके बारे में। अब हम बात कर लेते हैं उस महान व्यक्ति के बारे में जिसने इस यूनिवर्सिटी का स्थापना किया। देखिए मदन मोहन मालवीय जी के बारे में हम बात करते हैं तो इनके बारे में सबसे पहली बात ये आती है कि ये बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के संस्थापक रहे, जिन्होंने अपना अहम योगदान दिया शिक्षा जगत में। ओके, जिसकी वजह से एक इंडियन, एक गरीब परिवार का भी एक अगर बच्चा है तो वो भी इस महामना की बगिया से कम, अगर उसकी फाइनेंशियल कंडीशन अच्छी नहीं है तो भी वो भी पढ़ सके। ओके, देखिए वीसी, ये बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के थर्ड वीसी रहे 1919 से 1939 तक। ओके, इनको 2016 में भारत रत्न अवार्ड से क्या किया गया, इनको नवाजा गया। ओके, देखिए ये तो थे थर्ड वीसी, इनसे पहले यानी कि फर्स्ट और सेकंड वीसी रहे PS स्वामी अय्यर और फर्स्ट थे सर सुंदर लाल। ओके, तो ये थे हमारे फर्स्ट और सेकंड वीसी। फिर देखिए और इनके बारे में हम बात करते हैं तो मदन मोहन मालवीय जी को जो भारत रत्न अवार्ड दिया गया था ये 44th award इनको दिया गया था। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि भारत रत्न अवार्ड लेने वाले, भारत रत्न अवार्ड के द्वारा ये नवाजे जाने वाले 44th व्यक्ति थे। ओके, तो this was all about BHU and उनके फाउंडर के बारे में। और इससे रिलेटेड अगर BHU से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आता है तो मुझे नहीं लगता कि अब आपका कोई छूट सकता है, लेकिन फिर भी मैं ये चाहूँगा कि अगर आप किसी और टॉपिक पर चाहते हैं related to current educational scenario और कोई भी टॉपिक मुझसे छूट रहा है तो आप उसको नीचे कमेंट करें, जिससे कि मैं अगर पॉसिबल होगा तो उसके ऊपर वीडियो बनाएंगे, जिससे कि आप लोगों के तक जानकारी पहुंच सके और आप BHU यानी कि महामना की बगिया में एडमिशन ले सके, यहाँ से पढ़ाई कर सके। Okay, thank you.
Never give up.